हेलो, गुड मॉर्निंग, नमस्कार, आदाब। एक बार फिर से आप सबका स्वागत है इस पर्टिकुलर सीरीज में, जहां पे हम लोग अब थोड़ा सा ऐसे टॉपिक्स को कवर करने वाले हैं जो आपके हर एक एग्जाम के अंदर पूछे जाएंगे। तो यहाँ पे आज का जो हमारा टॉपिक है वो है इंडेक्सेस के बारे में। जितने रिसेंट इंडेक्सेस आए हैं उन सबको यहाँ पे हम कवर करेंगे। आप बहुत कायदे से इनको मगअप कर लीजिएगा, याद कर लीजिएगा, क्योंकि आपके हर पेपर के अंदर एक ना एक आपसे इंडेक्स पूछा ही जाता है। क्योंकि इकोनॉमिक्स में से कोर इकोनॉमिक्स आती नहीं है, तो जो इकोनॉमिक्स का सेक्शन होता है वो आपके इंडेक्स के फॉर्म में आ जाता है पेपर के अंदर। इसके अलावा आपको बता दें कि आज से आपके जो स्पेशल क्लासेस Unacademy पे स्टार्ट होने जा रहे हैं, दो होते हैं, दो फ्री क्लासेस होते हैं। पहला जो क्लास है वो आपका साढ़े दस बजे होगा, जहां पे आपका जनवरी टू जुलाई तक का करंट अफेयर्स स्टार्ट हो जाएगा। आज से एक हफ्ते के अंदर ही खत्म होगा, क्योंकि हर दिन के हिसाब से एक एक मंथ को लेके चलेंगे, तो समय 45 मिनट्स लगेगा। जितने इंपॉर्टेंट कोर क्वेश्चंस होंगे सारे पढ़ा देंगे फॉर ऑल द एग्जामिनेशंस। इस बार मिस मत करना, क्योंकि इसके बाद में मैं तीसरी बार रिपीट नहीं करूंगी इसको। एंड लास्ट, यहाँ पे जो दो बजे का आपका क्लास चल रहा है, यहाँ पे 1000 क्वेश्चन की सीरीज स्टार्ट होने जा रही है फॉर SSC examination. SSC examination का मतलब ये नहीं है कि जीके जीएस ये सब बदल जाएगी, भैया सारे एग्जाम कवर करेगा। तो इस क्लास के बाद में आपसे सीधे मुलाकात करेंगे सात बजे के सेशन में, और आप जानते हैं कि बिना उसके तो दिन चलता ही नहीं है। तो अभी मिलेंगे इसके बाद में आपसे सात बजे। प्लीज़ सेशन को एक बार से लाइक और शेयर कर दीजिएगा। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने आता हुआ question, what is the rank of India in economic intelligence unit democracy index? यानी कि ये जो डेमोक्रेसी इंडेक्स आता है ये इसके द्वारा लॉन्च किया जाता है और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? लंदन के अंदर है। क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि अभी हाल ही में जो इंडेक्स आया था इसमें इंडिया की रैंकिंग कितनी है? 53 है। डेमोक्रेसी के लिए आपने सुना होगा कि यूएसए की तरफ से एक रिपोर्ट भी आई थी जिसमें बोला गया था कि इंडिया के अंदर जो डेमोक्रेसी है वो बहुत ही ज़्यादा वर्स्ट होती चली जा रही है। क्यों ऐसा बोला गया था? इसके लिए आर्टिकल नंबर 370 ये सब चीज़ों को दिया गया था। चलो नेक्स्ट बताओ, What is the rank of India for an attractive global destination in the world as per the 24th Annual Global CEO Survey? Annual Global CEO जो सर्वे कंडक्ट किया जाता है कि सबसे ज़्यादा बेहतरीन जगह कौन सी है, जैसे कहते हैं ना वेडिंग डेस्टिनेशन, तो ये जो डेस्टिनेशन के लिए है ग्लोबल डेस्टिनेशन कौन सी हो जाएगी, तो इसके हिसाब से इंडिया की जो रैंकिंग है वो कौन सी है? फिफ्थ रैंकिंग पर आपको इंडिया मिलेगा। इंडिया की रैंकिंग मालूम होनी चाहिए, that is a must point. भले ही पहला और आखिरी भूल जाओ, बट इंडिया की रैंकिंग तो रट्टा मार लेना, ठीक है। अगला बताइए, कोविड नाइन्टीन के लिए जो परफॉर्मेंस इंडेक्स जारी किया गया था, इस इंडेक्स में इंडिया की रैंकिंग क्या रही थी? देखो इन इंडेक्सेस में आप देखोगे तो न्यूजीलैंड और सिंगापुर ये कंट्रीज स्टार्टिंग में टॉप पे आती हैं, लेकिन अगर आपसे कोई पूछ लेता है कि भाई इसके अंदर कौन सा अभी टॉप पे आया था, तो यहाँ पे वियतनाम टॉप पे आया था। और अगर इंडिया की रैंकिंग पूछी जाएगी तो India was on number ten, India number tenth पे आया था। अगला, corruption perception index, this is the favourite question, ये फेवरेट क्वेश्चन है, ईयर पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा। 2020 के ऊपर सवाल पूछा जा रहा है और ये जारी किया जाता है ट्रांसपेरेंसी इंडेक्स। देखो <clears throat> क्या होता है।
कोई भी अगर इंडेक्स आता है तो कोई ना कोई तो रिलीज करता ही करता है उसको। तो ये वाला जो होता है ना, ये ट्रांसपेरेंसी के द्वारा रिलीज किया जाता है। ट्रांसपेरेंसी एक तरीके का ऑर्गेनाइजेशन है, जस्ट लाइक एन एनजीओ, वो इसको रिलीज करता है। तो इसके हिसाब से पूछा जा रहा है which country is ranked at the third in the corruption index. तो देखो यहाँ पे थर्ड पे कौन हो जाएगा, यहाँ पे फिनलैंड रहेगा। क्या आप मुझे ये बता सकते हो कि इंडिया की रैंकिंग करप्शन इंडेक्स के अंदर कितनी है? ये आप बताओगे कमेंट बॉक्स के अंदर, क्योंकि ये मैंने आपको कई बार पढ़ाया हुआ है। अगला, ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स की बात करें 2021 इंडिया की रैंकिंग पूछी गई है। कई बार क्या होता है, जैसे कि मैंने बोला हेलीज पासपोर्ट इंडेक्स, ठीक है। अब आपके सामने क्या होता है, ऑप्शंस लिखे होते हैं, लेकिन आप क्वेश्चन को इतनी जल्दबाजी में पढ़ के चले जाते हो कि आपने वहां देखा ही नहीं है कि क्वेश्चन में Q1 पूछा है, Q2 पूछा है कि Q3 पूछा है, और आप आंसर मार्क करके क्या आते हो 84। तो बेटा क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है उस पर थोड़ा फोकस करिएगा, क्योंकि सारा खेल ईयर का होता है। 2020 भी पूछ सकता है, 2021 भी पूछ सकता है, जैसे कि जो इंडेक्स भी आया होगा, ठीक है। तो इस इंडेक्स के अंदर अगर देखोगे तो India is will be at number 7। अगला देखिएगा, वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट 2020 के हिसाब से मोस्ट पॉल्यूटेड सिटी कौन सी हो जाएगी वर्ल्ड की? तो भाई इसके अंदर जो दिल्ली है ना, उसने टॉप किया है। दिल्ली के अंदर आप जानते हैं कि स्टबल बर्निंग की वजह से काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें वैसे भी होती हैं। अगला, डिजिटल पेमेंट स्कोर कार्ड, यानी कि यहाँ पर जो डिजिटल पेमेंट होता है, जो ट्रांजैक्शन होता है, जैसे कि अभी आरबीआई ने बोल दिया है कि बहुत जल्दी क्रिप्टो करेंसी हो सकता है भारत के अंदर लागू कर दी जाए, तो यहाँ पर पूछा जा रहा है कि ये जो इंडेक्स जारी किया गया है इंडिया के अंदर मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स के द्वारा, इसके अंदर अगर देखा जाए तो कौन सा बैंक है जो नंबर वन पे रहा? तो ऑब्वियस सी बात है इंडिया का सबसे बड़ा बैंक दैट इज एसबीआई, तो एसबीआई नंबर वन पे रहेगा। इसका सेंटर कहाँ पे है? मुंबई के अंदर है, और दिनेश जी जो है वो इसके प्रेजेंट टाइम पे कौन हो जाएंगे? चेयरपर्सन होंगे। पहले इसी को इंपीरियल बैंक के नाम से भी जाना जाता था। अगला, which country has ranked first in the economic freedom index? Very important, very important. किसने जारी किया? ये हेरिटेज फाउंडेशन ने जारी किया है। क्वेश्चन में कहा जा रहा है फर्स्ट, तो आपको यहाँ पे आंसर करके आना है क्या? सिंगापुर। देखो जितने जितने जैसे जैसे बता रहे हैं वैसे वैसे याद कर लेना, भले ही उसके आसपास का कुछ ना याद रहे, लेकिन ये तो आपको मालूम होनी चाहिए। अगला, United Nation Conference on Trade and Development के लिए इंडेक्स जारी किया गया। आपसे सवाल में पूछा जा रहा है कि ये बताइए इस इंडेक्स में इंडिया की रैंकिंग कितनी है, तो इंडिया की रैंकिंग कितनी हो जाएगी? 71 इंडिया की रैंकिंग हो जाएगी, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखो, पूछा जा रहा है वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग, इसके अंदर आपसे कहा जा रहा है कौन सी ऐसी यूनिवर्सिटी है जो नंबर वन पे रही, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ये यूएसए की यूनिवर्सिटी है। लेकिन अगर आपसे कहा जाता है क्वेश्चन के अंदर रिसर्च यूनिवर्सिटी कौन सी है जो नंबर वन पे है पूरे वर्ल्ड में, तो आंसर हो जाएगा इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंसेस, जो कि कहाँ पर है? बेंगलुरु के अंदर लोकेटेड है।
नेक्स्ट बताओ, which country has become the top trading partner with India? Bharat के साथ में सबसे ज़्यादा जो ट्रेड किया गया है वो कौन सी कंट्री ने किया है 2020 के हिसाब से? कुछ याद आया? सात बजे के क्लास में तुम लोग को इतने मज़े में ये चीज़ पढ़ाई गई थी और कहा गया था बेटा देख लो, हम लोगों ने क्या किया था, हम लोगों ने बहुत ज़्यादा कहा था कि बाइकॉट चाइना प्रोडक्ट ये वो ये सब किया था हम लोगों ने, लेकिन उसके बाद में जब डेटा आया तो पता चला कि सारा का सारा जो ट्रेड था वो तो चाइना के साथ ही हम किए थे, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, चाइना बनेगा। अगला, कॉर्पोरेट इंडिया रिस्क इंडेक्स। देखो मिनिस्ट्री ऑफ कॉपरेशन बन चुकी है, तो यहाँ पे आप जानते हैं कि या तो क्वेश्चन मिनिस्ट्री ऑफ कॉपरेशन से पूछा जाएगा या फिर कॉर्पोरेट इंडिया रिस्क इंडेक्स के बारे में पूछ सकते हैं। सवाल में कहा जा रहा है कि कौन सी वाला इंश्योरेंस कंपनी है जो इसको यहाँ पे लॉन्च करती है, इसका आंसर हो जाएगा आईसीसीआई, ये इसके द्वारा लॉन्च किया जाता है। अगला, इंटरनेशनल इकोनॉमिक रिजिलियंस रैंकिंग जो है ये अभी हाल ही में सबसे पहली बार जारी करी गई है। सवाल में पूछा जा रहा है कि कौन सी कंट्री है जो नंबर वन पे रही, तो Germany is on the top. आप जितने भी इंडेक्सेस देखोगे किसी भी इंडेक्स के अंदर जर्मनी आपको नंबर वन पे नहीं मिलेगा। ये एक लौता ऐसा इंडेक्स है जिसके अंदर जर्मनी नंबर वन पे है। बाकी आप कोई भी इंडेक्स उठा के देख लेना, जर्मनी कहीं भी नंबर वन पे नहीं मिलेगा। अगला, जियो ब्रांड जो है इसको अभी ग्लोबल लेवल पर 500 जो कंपनीज हैं उनकी रैंकिंग के अंदर रखा गया है। सवाल में पूछा जा रहा है कि जियो की रैंकिंग क्या रही है, तो नंबर फिफ्थ पे रहा है। इसी के अंदर आपको बता दें कि बायजूस की भी रैंकिंग आई है, बट इतना कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है। सीधे सीधे सवाल पूछ सकते हैं कि कौन सी कंपनीज आई हैं, तो जियो और बायजूस दोनों का बस नाम याद रखिएगा। और बायजूस तीन साल के लिए कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है किसके साथ में मालूम है ना, विद चाइना। अगला सुनिएगा, which state has top the justice delivery in India 2020 according to the second edition of the India Justice Report. India Justice Report में लास्ट टाइम जो स्टेट नंबर वन पे था वो महाराष्ट्र था, और अभी भी अगर आप देखेंगे तो नया डेटा रिलीज नहीं हुआ है, तो पुराने वाले डेटा के हिसाब से Maharashtra is on the top. Next, Asia Pacific personalised health index. अब देखो इंडिया के अंदर जो हेल्थ इंडेक्स आता है वो नीति आयोग जारी करता है, जिसके हिसाब से देखा जाए तो केरला नंबर वन पे है। अब ये जो है ना ये एशिया पैसिफिक एरिया पे है और इसको इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट जारी करता है। इंडिया की रैंकिंग इसमें कितनी है, इंडिया नंबर टेंथ पे हो जाएगा। और ये ध्यान रखिएगा कि अभी वाला जो जितने भी ये रैंकिंग्स आ रही हैं जिसमें इंडिया पैसिफिक लिख के आ जाएगा तो वो रेयर केस में ही आता है, यूजुअली उसके ऊपर सवाल नहीं बनता है। अगला, according to the department of science and technology India की पोजीशन आपको बतानी है साइंटिफिक पब्लिकेशंस के अंदर, तो इंडिया की रैंकिंग कितनी हो जाएगी, नंबर थ्री पे इंडिया आपको मिलेगा। नेक्स्ट बताइए, क्वेश्चन कह रहा है इंडिया इनोवेशन इंडेक्स। अब देखो ये वाला इंडेक्स रिलीज कौन करता है, तो पहले तो ये जानो, नीति आयोग जो है वो इस इंडेक्स को रिलीज करता है। इसके अंदर इंडिया का कौन सा स्टेट नंबर वन पे है, तो कर्नाटका।
पहले भी कर्नाटका नंबर वन पे था, इस बार के इंडेक्स के हिसाब से भी देखोगे तो जो कर्नाटका है वो नंबर वन पे ही आपको मिलेगा। अगला ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2021, इसके हिसाब से इंडिया की रैंकिंग कितनी है? तो इसके हिसाब से इंडिया की रैंकिंग नंबर फोर हो जाएगी। अच्छा, अगर मैं आपसे ये कहूँ कि सिपरी इंडेक्स के हिसाब से बता दो what is the ranking of India, क्योंकि सिपरी के इंडेक्स के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो चाइना और यूएसए ये दो ऐसी कंट्रीज हैं जो सबसे ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट करती हैं अपनी मिलिट्री को बूस्टअप करने के लिए। अगला हेनले पासपोर्ट इंडेक्स, देखो इसके तीन कैटेगरी आई हैं, Q one, Q two and Q three. Q one में देखोगे तो 85 है, क्यू टू में देखोगे तो 84 है, क्यू थ्री में देखोगे तो 90 है। तो इसके हिसाब से ध्यान रखना, ठीक है। अब यहाँ पे जो है वो पहले वाले के हिसाब से बात कर रहे हैं 85, okay. Number one is Japan. अगला मुकेश अंबानी इन ब्लूमबर्ग, ध्यान से ब्लूमबर्ग है, फोर्ब्स नहीं है। ब्लूमबर्ग के हिसाब से कौन से नंबर पे है? नंबर 11 पे। ये वैसे क्वेश्चन अब नहीं आएगा क्योंकि ये रैंकिंग बार बार चेंज होती जा रही है, ठीक है। अगला what was the rank of India in the World Bank ease of doing business, इसके हिसाब से इंडिया की रैंकिंग 63 है और यहाँ पे जो नंबर वन पे कंट्री है वो कौन सी है? That will be New Zealand. Next देखिएगा, human freedom index 2020 published by American think tank, जिसका नाम क्या है? Cato Institute and Fraser Institute, जो कि कनाडा के अंदर है। इसके अंदर इंडिया की रैंकिंग कितनी है? तो ये हो जाएगी ट्रिपल वन। ये याद रखिएगा क्योंकि ऐसे वाले क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अगला देखो, अगला पूछा जा रहा है आपसे ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट या फिर एच डी आई के नाम से भी इसको भी हम जानते हैं। ये रिलीज कौन करता है? UNDP, United Nation Development Programme इसको रिलीज करता है। और इसके अंदर इंडिया की रैंकिंग 2020 में कितनी थी? आंसर हो जाएगा 131। ये सवाल यूजुअली पेपर के अंदर आता है। अब देखो यहाँ पे जितने इंडेक्सेस थे मैंने आपको सारे करा दिए जो आपके एग्जाम में अभी पूछे जा सकते हैं, क्योंकि ये इंडेक्सेस जो हैं वो अभी आए हैं 2021 के अंदर, क्योंकि कुछ ऐसे इंडेक्सेस थे जो पिछली बार रिलीज नहीं हुए थे तो अभी उनको रिलीज किया गया। 2020 का डेटा था और 2021 का जो डेटा था वो भी मैंने आपको करा दिया। तो these are the indexes. I hope कि आपने सारे रिवाइज कर लिए होंगे एक बार से, और प्लीज सेशन के लिंक को एक बार से लाइक और शेयर मार दिया करो because this is your responsibility. इसके अलावा 28 तारीख से आपका नया बैच स्टार्ट होने जा रहा है। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप यहाँ पे किसी भी एग्जाम के लिए प्रीलिम्स पढ़ना चाहते हो, बिल्कुल बेसिक से SSC है, आपका लेखपाल है, एनडीए, सीडीएस, एनी एग्जामिनेशन जिसके अंदर जीएस, मैथ, इंग्लिश और रीजनिंग आती है, तो इन सब्जेक्ट्स को पढ़ने के लिए आप इस पर्टिकुलर बैच को ज्वाइन कर सकते हो। ये बैच आपका है सफलता बैच। आप Unacademy App पे जाएंगे, वहाँ पे आप गोल सेलेक्ट करोगे SSC, वहाँ पे आपको सफलता बैच मिलेगा जहाँ पे आपको ये सारे के सारे Educators मिलेंगे ही मिलेंगे। इसके साथ में आपके जो बाकी Educators भी हैं आप उनके भी क्लासेस देख पाओगे और सारे सब्जेक्ट्स आपको मिल जाएंगे। प्रॉफिट क्या होता है? ऑब्वियसली बात है कि पीडीएफ मिलती है आपको, आपके अगर कोई क्वेरी होती है, वीकली क्विज होते हैं, ये सारी चीज़ें आपको इसके अंदर मिल जाती हैं।
अच्छा वाला फीचर जो नया आया है, इसमें आप डाउट अपना पूछ सकते हो बाय क्लिकिंग द इमेज। आप अपना कोई भी डाउट है उसकी इमेज क्लिक करो और आप अपने एजुकेटर को फॉरवर्ड कर दोगे, आंसर आपको मिल जाएगा। तो this is a good one. इसका अमाउंट भी इंक्रीज होने जा रहा है 28 तारीख से, तो टाइमली इसको ज्वाइन कर लीजिएगा। कोड लगेगा कृति 10, तब आपको मिलेगा 10% डिस्काउंट। और ये जो बैचेज हैं इनका अमाउंट जाके करीबन पड़ेगा 6000 रुपीज़, पूरे एक साल की ये फ़ी है। यूपीएससी बैच भी आपका 28 तारीख से स्टार्ट होने जा रहा है, उसका अमाउंट 44,000 है, कोड सेम रहेगा, उसके अंदर आपको prelims, mains, interview, test series, everything will be available. ठीक है, चलिए अच्छा, तो मिलते हैं आप लोगों से फिर कितने बजे, 7 बजे के सेशन में मुलाकात होगी। क्लास में लाइव आना मत भूला करिए क्योंकि ज़रूरी होता है हर एक क्लास आपके लिए जितने भी होते हैं। चलिए अच्छा, मिलते हैं 7 बजे। टिल देन खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, बाय बाय, टेक केयर।